मद्यपदेश सरकार का प्राक्तिक जैविक और गोवन शाधारी खेती पर फोकस है जिसको लेकर प्रदेश के किसानों में उत्साह का महौल है इस दोरान कृषी मंत्री कमल पटेल ने कहा कि रासायनी कुरवरकों के आत्याधिक उपयोग से किसानों के खेतों की मिट्टी जहरीली हो रही है और इस मिट्टी में जो फसल ली जा रही है उसके उपयोग से कई गंवीर विमारियों का जन्म हो रहा है उन्होंने कहा कि मैं भी किसानू इसलिए मुझे किसानों की चिंता है वहीं मध्यप्रदेश में 69,000 किसानों के पंजियन के साथ 28,000 किसानों को प्रस्रिक्षन दिया जा रहा है कृषि मंत्री कमल पटे जवाहलाल नहरू कृषि विश्य विद्याले के 60 वे स्थापना दिवस पर इंदोर पहुंचे जहां उन्होंने जैविक खेती को लेकर कहा कि कृषि विश्य विद्याले में शीग्र ही जैविक एवं प्राक्तिक खेती का अलग विभाग और दी है कमल पटे ने कहा कि रासाइनिक और वर्कों के अत्याधिक उप्योग से किसानों के खेतों की मिट्टी जहरीली हो रही है आज हमारे देश का नागरिक इसको खाने से कैंसर जैसी बीमारी की चपेट में आ रहा है उन्होंने कहा मैं किसान हूं इसलिए मुझे भी खेत के लिए 69,000 किसानों का पंजियन और 28,000 किसानों की प्रसिशन दिया जा रहा है इस मिशन के अंतर पर करसी विष्वेद्यले की भूमी का बहुत ही महत्मुन हो जाती है मेरा विश्वास है कि मेरी राजसरकार की मनसा नुरू जेविक प्राकरतिक खेती की दिसा में अधिक स हमारा प्रदेश देश में परंपरागत जेविक और गौवंश आधारी खेती किसानी में अवल है पाठेक्रम में जेविक और प्राकरतिक खेती का अलग विभाग बनाकर उसका विभागा देक्ष बनाया जाए और इसकी सिक्षा दी जाए साथ ही भविष में इसका एक अल मैंने खुल्पती डाक्टर बिसेंच जी से कहा था मंत्री बंते से ही कि हमारे आप हैं फीद डिपार्टमेंट अध्यक्षे लेकिन प्राकर्थिक और जेविक खेती के लिए कोई अध्यक्षे आध्यक्षे नहीं जबकि हमारे परमपरागत जेविक और गौवन साधरित खेत फिर बाज्बित टी कुशन झाल सब्सक्राइ्ट गर्चिर्वार्टीर गुजू टूंधिस्ट अफून्स कुश्ट गूर्श गर्ट टूंधिस इंटिश्वार्ट घ्रच टूंधिस एटू आटूल टिर्च, शूप प्रैप्डिस हैं झाल्टि टूंधिस्ट बेड लूर् कि अच्छिए निए प्रेमियर शिल बेस्ट उनिवस्टी रबिंटनाथ तगोई निवस्टी आप देख रहे हैं तखल निवस्टी